Hello friends, एक मज़धार बात बताऊं, English grammar में topic तो बहुत सारे हैं, लेकिन आपने सभी लोगों को, teachers को, सभी को ये कहते सुनोगा, कि अगर English सीखनी है, तो tense सीखना बहुत जरूरी है, अचा सभी ऐसा क्यों कहते हैं, क्योंकि बात में dumb है, चलो सिद्ध करके बताऊं, चलो सिद्ध word, gerund बगरा, ये दिखते हैं, इनका प्रियोग होता है, नहीं होता न, लेकिन हर sentence में tense का प्रियोग जरूर होता है, sentence कैसा भी हो, लेकिन उसमें हम time जरूर देखते हैं, और time को बताने वाले चीज़ होती है, tense, इसलिए tense इतना famous हुआ, और वैसे भी शुरुआत में, मैंने माध्यम से translate करना सीख जाते हैं, तो कहने का मतलब है, English सीखने के लिए tense बहुत जरूरी चीज़ है, और सभी tense सीखते भी हैं, लेकिन कितने लोग हैं, जो tense को पक्का कर लेते हैं, एक बात बताओ, वास्ता में tense पढ़ते हैं, लेकिन जो लोग tense को पक्का कर लेते हैं, अब अब एक तो वह दो दिन से खाना नहीं खा रही है, रही है, रहा है, लेकिन दो दिन से अच्छा प्रजेंट परफेक करना स्टेंस है, अच्छा इसकी helping verb क्या है, has been, has been, verb ing form आईगी, अच्छा इतना time नहीं लगना चाहिए, जिसको इतना time लग रहा है, उसने tense तो पढ़े बट कच्चे हैं, चलो मैं घुमा फिरा के बात नहीं करूंगा, पॉइंट पाजाओं, अब बात करते हैं कि tense कैसे पका करें, और फिर मैं भूल गया, बात ये थी, देखिए, बहुत साल से पढ़ाया, हजार वच्चों को पढ़ाया, तो ये technique मैंने खुद इजाद की थी, कहने का मतलब है, जैसे मैं टेंस पढ़ा दिया किसी क्लास में, तो most of teacher क्या करते हैं, बहुत सारे वीडियो बना दूगा, फिर मैं भटक गया, पॉइंट पाजाओ, जैसे हमने टेंस पढ़ा दिये, तो सबसे पहले, ता है, ती है, ते है, प्रजेंट इंडिफ टेंस है, इसका structure बनेगा, subject plus first form, helping by, do, does, इस तरह से, बहुत फ्यूचर इंडिफ टेंस है, will sell, first form, यह सारे लिखा दिये, फिर example, राम स्कूल जाता है, राम स्कूल नहीं जाता है, क्या राम स्कूल जाता है, इनकी इंग्लिस बना दी, उसके बाद एक tense हो गया, अब बच्चों घर क पकाती है, तुमारे पापा क्या करते है, इस तरह से, बच्चे घर जाएंगे, एक दो खुद बनाएंगे, एक दो मम्मी से पूछेंगे, एक दो पापा से पूछेंगे, और बस आदिया दूरी करके, लो सर, मैंने बना लिए, teacher, correct, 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 इस में थोड़ी सी घलते, correct, teacher न मैं यह करता था, यह चार बच्चे खड़े कर दिये, आप इससे एक inspiration लेना कि आपको कैसे पका करना है, ठीक है, अब मैं बच्चों से कहता था, कि इस बच्चे से, बेटे खड़ाओ, फिर मैं इससे कहता, बेटे, एक sentence बनाओ, present perfect tense का, तो बच्चा, मला हिंदीम बोलता है मैं इससे, तो बच्चा क्या कहता, present perfect tense, सर्तकर संबोधन है, वह खाना पका चुकी है, very good, शावा, शावासना, फिर मैं इससे कहता, बेटे, इससे, इसका माना A, रुको, इदर से, A, B, C, और D, ठीक है, तो माना मैं इदर से ले लेते हैं, A से question किया, present perfect tense का sentence बनाओ, इसने इसने का, वह खाना पका चुकी है, अब मैं B से बोलता, जो इसने बोला ना, इसकी English बनाओ, तो ये थोड़ा सोच के इसकी English बना देता, C has cooked food, फिर मैं इससे कहता, C से, कि बेटे, अब ये जो sentence है ना, इसको negative में change करो, तो ये कहता, C has not cooked food, अब मैं इससे कहता, कि बेटे, इस sentence को change कर दो, यानि, C has cooked food, इसको past indifferent times में बनाओ, तो ये बचा थोड़ा सा सोचता है, क्योंकि सबसे tough काम मैं ने इसको दिया, C has cooked food, past indifferent times में क्या होता है, C cooked food, C second form लगा दी, ठीक है, correct, तो ये एक round हो गया, अब ये क्या एक game बन गया, चार बच्चे खड़े हैं, और चार सेंटेंस दे दिए, चेक कर लिए, यहाँ पर एक्टिव मैं प्रिजेंट में काम हो रहा है, एक्सन हो रहा है, तुरंती, तुरंत सोच रहें, खड़े-खड़े, कोई pen copy नहीं है, तो मजा रहा है उनको, फिर तुरंती वो ऐसे एक्सन ले रहे हैं, तो उनको अच्छ बच्चा अब इंग्लिस सुन भी रहा है, make a sentence or present an understands, your sentence should be negative, बढ़ा देखो एक सार तोर लगा दी, अब बच्चा सोचेगा, present an understands or sentence negative होना चाहिए, तो फिर, और इंग्लिस में भी बोलना है, सबसे बात तो ही है, इंग्लिस में भी बोलना है, उसको भी, मैंने इंग्लिस मे रहा हूं, सबसे पहले कौन सा answer देगा, reply देगा, कि सबसे fast कौन सा देगा, हो सकता है, ये देदे, ये देदे, ये third time देना है, इसने फटाबर से बोल दिया, she is not cooking food, या she is not going to market, कुछ ही बोल देता, अब मैं tense change करवाता, मैं कहता, कि इस से, माना इस से किसी से भी, या फिर ये बोल दो कोई भी जल्दी करेगा, now change this sentence in the same form, अब इस sentence को same form, या नेगटिव में change करो, in present perfect tense, तो present perfect tense में change होगा, तो क्या आएगा, she has not cooked food, वह भोजन नहीं पका चुकी है, ठीक है, अब मैं इससे कहता, माना इस नहीं दिया है, कि now change this sentence, in future indefinance, in introvertive form, मह बना इसी sentence को future inde different tense में, integrative form में change करो, तो फिर ये बच्चा बोलता, will see cooked food, क्या भोजन पकाएगी, इस तरह से, कहने का मतलब है, इसमें दिमाग ज़्यादा लगता है, और धानक ना, दिमाग जब ज़्यादा लगता है, तो हम ज़्यादा सीखते है, यानि एक्शन तुरंत आना चाहिए, दिमाग पर लोड पढ़ना चाहिए, और फिर खेल खेल में सीख जाते है, तो कहने का मतलब है, इस तरह से आप practice करें, कहने का मतलब है, बार है tense, उनके बार है structure आपके दिमाग में होने चाहिए, अब दिमाग में तो रट लिए, वो तो रटा है, लेकिन practice में कैसे लाओग कोई नहीं है, मम्मी, पापा, भाई, बाई, बैट गए, सब के साथ ये practice करो, मतलब जो जो इस practice से एक बार गोजर जाएगा ना, उसके tense पके हो जाएंगे, कहने का मतलब है, एक बाद बताओ यार, मैं अक्सर ये example classes इन देता था, स्याद यूट्यूब पे भी एक आज वी इसका, अच्छा, इंग्रिस जानता है, हाँ, tense पढ़ लिए, हाँ, तो बेटे, मैं एक sentence बोल रहा हूँ, इसको, इसकी इंग्रिस बनानी है, तो उसने बोला कि राम चार दिन से school नहीं आ रहा है, राम चार दिन से school नहीं आ रहा है, तो बच्चे ने कहा, राम चार दिन से school नहीं आ रहा है, अंकल, मैं घर जाता हूँ, कॉपी लेकाता हूँ, उसमें structure, उसमें पहचान ढूणूँगा, फिर tense ढूणूँगा, ऐसे थोड़ी होता है, तुरंत ही, मैं में तुरंत के लिए, ये techniques काम में देती है, यानि आपको ऐसे action लेने होंगे, आपको ऐसे practice करन करे, एसाँनिये की sentence, कभी cook के साथ चले, कभी जैसे वास के साथ चले, कभी जैसे run के साथ चले, कभी play के साथ चले, subject change करके, कभी I ले लिया, कभी you ले लिया, कभी measures, कभी मुहन ले लिया, कभी negative बना दिया, कभी intent बना दिया, ये practice कर लो, आप 1000 कौपीय में लिखते हो, न structure उनकी बजाए आप एक दो दिन ऐसी practice कर लेना मैंने कुछ पढ़ाया नहीं सर्फ आपको रहा दिखाए कि tense कैसे पक्का करें और धनकना एक बार tense आपको पक्के करने यह क्या है यह सारा ड्रामा पता है क्या है यह बच्पन का है शुरुवात का ड्रामा है आगे जब हम डेप्थ में जाते हैं तो बहुत बड़ी चीज हो जाती है बहुत सारी चीज़ें बहुत साइट टर्मस है बहुत साइट टॉपिक्स हैं जो मैं सीखने पड़ते हैं लेकिन सुरुवात में तो tense को खेल खेल मैं इस तरह से बार दुरुस्त कर लो क्योंकि देखे आप को ऐसे घुमाया करो ठीक है डिरेक्ट इंग्लिस में एसे नहीं पहले हिंदी हिंदी का चकर खतम टेंस का नाम और उस टेंस का डिरेक्टिक कोई सेंटेस इंग्लिस में आपके मुझ से बाहर निकले शुरुवात में टाइम लगेगा लेकिन प्रैक्टिस से वह चीज़ ज जीजिए उसके paid course में आपको complete English grammar course मिलेगा जिसमें हमने सारी सारे इंग्लिस grammar को सारे topics को sequence में cover किया है with PDF notes हाँ YouTube पे भी है लेकिन बिखरा पढ़ा है लेकिन यदि आप sequence में चाहते हो तो आप वो course purchase कर सकते हो एक्स्टा मिनत लगी है थोड़ी फीस है और हाँ यदि आप spoken स पर्चेज कर सकते हो पर्चेज नहीं करना चाहते मैं किसी को फोस्ट नहीं करता YouTube आपका वेलकम है आज आपको टैंस को पका करने की विदी बताई अब देखो बहुत सारे वीवर सोच रहोंगे सरकुछ पढ़ाया नहीं कितना पढ़ा दिया यार कितने सारे वीडियो बना बाई